अगर आप क्लास नाइन, क्लास टेन या फिर क्लास इलेवन में हैं तो Tutor Talk एक ऐसा चैनल है जिस पर केमिस्ट्री और फिजिक्स से रिलेटेड वीडियो को इतने सिंपल ढंग से समझाया जाता है कि आप कभी भूल नहीं पाओगे। हेलो बच्चों, आपका अपने Tutor Talk चैनल में स्वागत है। आज की वीडियो में हम क्लास नाइन सब्जेक्ट साइंस के मोशन चैप्टर के न्यूमेरिकल क्वेश्चन सोल्व कर रहे हैं, जो कि पेज नंबर 77 पर है। क्वेश्चन नंबर टू की स्टेटमेंट है, a bus decreases its speed from 80 kilometre hour to 60 kilometre hour. एक बस ने अपनी स्पीड को कम किया है। पहले वो 80 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से चल रही थी, अब उसे कर दिया गया 60 kilometre per hour in five second, पाँच सेकंड के बीच बीच में। आगे पूछा गया है find the acceleration of the bus. Bus की एक्सेलरेशन बतानी है इसमें। तो पहले जो ये बस थी उसकी स्पीड थी 80 किलोमीटर पर आवर और बाद में उसकी स्पीड कम होकर हो जाती है 60 किलोमीटर पर आवर। एक्सेलरेशन की वैल्यू निकालनी है, फाइव सेकंड टाइम भी गिवन है। इनिशियल स्पीड को लिखा जाता है यू के साथ, जो कि है 80 किलोमीटर पर आवर। अब ये जो 80 किलोमीटर पर आवर है इसे हमने चेंज करना है मीटर पर सेकंड में। इसे मीटर पर सेकंड में चेंज करने के लिए इसको मल्टीप्लाई किया जाता है फाइव अपॉन एटीन के साथ। अब ये फाइव अपॉन एटीन कहाँ से आ गया? देखो, स्पीड गिवन है 80 किलोमीटर पर आवर गिवन है, ठीक है। जब भी कोई चीज़ किलोमीटर पर आवर में गिवन हो और उसे मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो सिंपल सी बात है, पहले तो किलोमीटर को हम मीटर में बदलेंगे, उसके लिए थाउजेंड से मल्टीप्लाई करना होगा, किलोमीटर को मीटर में चेंज करना है। आवर को सेकंड में बदलेंगे तो एक आवर में कितने सेकंड होते हैं? एक आवर में सिक्सटी मिनट और हर एक मिनट में सिक्सटी सेकंड, या कह लो थर्टी सिक्स हंड्रेड सेकंड होते हैं वन आवर में। अगर इनकी आपस में कटिंग की जाए तो हम देखेंगे कि ये यहाँ पर आ गया फाइव, टू पर, यहाँ पर आ गया थ्री, तो ये फाइव अपॉन सिक्स थ्री का एटीन, फाइव अपॉन एटीन बचता है। तो ये लंबे कैलकुलेशन करने की बजाय सीधा ही फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने किलोमीटर पर आवर को मीटर पर सेकंड में बदलना है तो लंबे प्रोसेस में जाने की ज़रूरत नहीं है, सीधा फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई कर दें। तो आफ्टर कैलकुलेशन इसकी वैल्यू आ जाती है twenty two point two metre per second. बाद में स्पीड 80 किलोमीटर पर आवर थी, उसके बाद स्लो होकर उसकी स्पीड कितनी लगी 60 किलोमीटर पर आवर। तो इसे फाइनल वेलोसिटी, फाइनल वेलोसिटी को किससे, वी से लिखा जाता है, जो कि 60 किलोमीटर पर आवर है। इसे भी मीटर पर सेकंड में बदलना हो तो हमें फाइव अपॉन एटीन से मल्टीप्लाई करना होगा।
तो आफ्टर कैलकुलेशन ये आ जाएगा 16.7 मीटर पर सेकंड। तो ये इनिशियल वेलोसिटी आ गई और ये फाइनल वेलोसिटी। एक्सेलरेशन निकालना है। एक्सेलरेशन को स्मॉल लेटर ए से लिखा जाता है। एक्सेलरेशन का फॉर्मूला क्या होता है? Change in velocity upon time, या कह लो final velocity minus initial velocity upon time. Time हमें इस क्वेश्चन में गिवन है यहाँ पर फाइव सेकंड, और फाइनल वेलोसिटी पहले लिखते हैं जो कि है सिक्सटीन पॉइंट सेवन, ये u की वैल्यू है माइनस ट्वेंटी टू पॉइंट टू, नीचे टाइम, टाइम क्वेश्चन में फाइव सेकंड गिवन है तो फाइव लिख लिया। इनको लेस करने के बाद आ जाता है minus five point five five upon five. Minus क्यों आ गया? क्योंकि ट्वेंटी टू बड़ी वैल्यू के साथ माइनस का साइन है, तो माइनस का साइन आएगा लेस करने के बाद, और कटिंग करने के बाद आ जाता है one point eleven minus one point one one metre per second square. Metre per second square क्यों डाला? क्योंकि जो एक्सेलरेशन का ऐसे यूनिट होता है वो होता है मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो यहाँ पर इसका आंसर आ चुका है एक्सेलरेशन का। Thanks for watching. तो यहाँ पर इसका आंसर आ चुका है एक्सेलरेशन का। अगर आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी अवश्य करें। Thanks for watching.